Hello student, welcome to the my channel. Student, आज फिर से एक नई वीडियो लाया हूँ जो कि इंग्लिश बेस्ड रहेगी। और पहले हम इस पे कुछ टॉपिक्स थे जैसे डिटरमाइनर और आर्टिकल्स क्या होते हैं उनके बारे में पढ़ेंगे। उसके बाद मैं इसके ऊपर एमसीक्यूज बेस्ड वीडियोस लाऊंगा जो कि कम से कम दो पार्ट्स होंगे। तो वीडियो को पूरा देखने के लिए वीडियो के अंत तक बने रहें, सब्सक्राइब करना ना भूलें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। तो आज का पहला टॉपिक जो आपका रहेगा स्टूडेंट वो है डिटरमाइनर। डिटरमाइनर वो वर्ड्स होते हैं जो बिगिनिंग में आते हैं, कहाँ पे नाउन के और नाउन फ्रेजेस के बिगिनिंग में आपको मिलेंगे, उनको डिटरमाइनर कहते हैं। जो नाउन और नाउन फ्रेजेस को डिटरमाइन करें या उनकी बिगिनिंग में दिखेंगे आपको तो आप उनको डिटरमाइनर कहेंगे, ठीक है। और ये वर्ड हमें शो करते हैं कि कितना, how much और how many we are talking about, मतलब हम कितनी क्वांटिटी और कितनी चीज़ों के बारे में हम बात कर रहे हैं। टाइप ऑफ डिटरमाइनर में हमारे पास पहला डिटरमाइनर आता है डेमोस्ट्रेटिव डिटरमाइनर। ये डिटरमाइनर वो है जो शो करता है कि where an object और person is in the relation to the speaker, ठीक है। मतलब पर्सन और स्पीकर, पर्सन जिसके बारे में बात हो रही है, जिस बंदे के बारे में बात हो रही है और जो बात कर रहा है, दोनों के बीच में किस तरह का रिलेशन है, दोनों के बीच में किस तरह का रिलेशन है। तो इन तरह की चीज़ों को हम पढ़ते हैं डेमोस्ट्रेटिव डिटरमाइनर में, ठीक है। तो हमारे पास कुल मिला के फोर बेसिक डिटरमाइनर्स हैं, ठीक है। फोर बेसिक डिटरमाइनर हैं, वो कौन से हैं? This, these, that, those, ठीक है। एग्जाम्पल के तौर पे कह रहा हुज हाउस is this, ठीक है, हुज हाउस is this, ठीक है। यहाँ पर बात किसी पर्सन की हो रही है और स्पीकर पूछ रहा है कि ये किसका घर है, ठीक है। मतलब स्पीकर पूछ रहा है कि ये हाउस किसका है, किस पर्सन का ये हाउस है, ठीक है। तो ये भी कौन सा हुआ? Demonstrative determiner. Those days were really good old days, I know nothing about that, uh, about that murder, ठीक है। तो इस तरह की एग्जांपल है इसकी। अगले पार्ट पे चलते हैं। अगला पार्ट आपके पास पॉजेसिव डिटरमाइनर। पॉजेसिव में ना वर्ड का मतलब पता होना चाहिए कि पॉजेसिव है क्या। पॉजेसिव को मैं याद रखता हूँ ओनरशिप से। किससे याद रखता हूँ? ओनरशिप, नोट कर लें। मतलब वो डिटरमाइनर जो आपको ना ओनरशिप बताएंगे। क्या बताएंगे? ओनरशिप बताएंगे। पढ़ते हैं, the possessive determiner show the things belongs to someone, मतलब किससे बिलोंग करती हैं, किस पर्सन की चीज़ें, इस चीज़ का ओनर कौन है, ठीक है वो। तो हमारे पास कौन कौन से डिटरमाइनर है? My, your, his, her, its, our, their, ये सब क्या है? डिटरमाइनर। और कौन से डिटरमाइनर? पॉजेसिव डिटरमाइनर, याद कर लें। जैसे his house is near the bridge, इसमें हिज जो है वो पॉजेसिव डिटरमाइनर है।
My car is parked outside, तो माई जो है वो क्या है, पॉजेसिव डिटरमाइनर। चलिए नेक्स्ट पे अगली टाइप आ जाती है क्वांटिफायर। क्या आ जाता है, क्वांटिफायर। तो बात करते हैं क्वांटिफायर की students. Quantifier are also determiner, quantifier भी डिटरमाइनर है। तो मैथमेटिकली इस वर्ड को हम क्वांटिटी पढ़ते हैं, ठीक है, मतलब कितनी कोई चीज़ है, ठीक है, वो चीज़ क्वांटिफायर वो चीज़ें होंगी जो क्वांटिटी को एक्सप्रेस करेंगी, मतलब ये वो डिटरमाइनर होंगे जो क्वांटिटी को एक्सप्रेस करेंगे। क्लियर? चलिए पढ़ते हैं इसके बारे में। Quantifier are also determiner which modify a noun to indicates its quantity. मतलब जो मॉडिफाई करते हैं नाउन को और क्वांटिटी को बताते हैं, जिस पहले भी बता चुका हूँ इसके बारे में। क्वांटिफाई आंसर करते हैं सिंपल क्वेश्चन को, क्या बताते हैं, how much, how much, ठीक है, how many, quantity तो पूछ रहा है इसमें, ठीक है। Some of the most common quantifier जो हम यूज करते हैं ना ज़्यादातर, वो कौन से क्वांटिफायर है, a few, a little, much, many, lots of, most, some, any, enough, सब के सब क्वांटिफायर्स हैं, ठीक है। अब एक चीज़ और यहाँ नोटिस कर रहे हो, क्वांटिफायर आपको क्वांटिटी तो बताते हैं बट ये नहीं बताते, क्या नहीं बताते, एग्जैक्ट क्वांटिटी। याद रखना क्वांटिफायर आपको एग्जैक्ट क्वांटिटी यहाँ नहीं बता रहे, ठीक है। एग्जाम्पल के तौर पे many people died in the calamity. Calamity क्या होता है, कुदरती तबाही, ठीक है। कुदरती तबाही की वजह से बहुत सारे लोग मर गए, तो मैंने क्या बता रहा आपको, क्वांटिटी, ठीक है, मगर कितने क्वांटिटी है पता है नहीं ना, तो एग्जैक्ट क्वांटिटी नहीं बताता, बट क्वांटिटी को एक्सप्रेस करता है, याद रखना। तो वो क्वांटिफायर ही होते हैं, याद रखना। Some definite numeral determine are 1 2 3, first second third, कुछ डेफिनेट वाले भी आते हैं, ठीक है, याद रखना। मैक्सिमम जो पीछे पड़े थे वो सारे के सारे डिटरमाइन नहीं करते थे पूरी तरह, मतलब एग्जैक्ट क्वांटिटी नहीं बताते थे, मगर ये वाले एग्जैक्ट क्वांटिटी बताएंगे। 1 हो गया, 2 3 फर्स्ट सेकंड थर्ड, इस तरह के। जैसे एग्जांपल के तौर पे the second boy in the third row, exact बता रहा है कि दूसरा लड़का तीसरी रो में, ठीक है, मेरा भाई है। तो इस तरह के भी क्वांटिफायर होते हैं जो एग्जैक्ट क्वांटिटी बताते हैं, और जो पहले पढ़े थे क्वांटिफायर वो एग्जैक्ट क्वांटिटी नहीं बताते, बट क्वांटिटी बताने वाली चीज़ों को हम क्वांटिफायर कहते हैं, और क्वांटिफायर भी डिटरमाइनर होते हैं। चलिए बात करते हैं किसकी, आर्टिकल्स की। तो स्टूडेंट आर्टिकल्स क्या होते हैं? आर्टिकल ना वर्ड हैं जो यूज किए जाते हैं बिफोर अ नाउन। कहाँ यूज करते हैं? Before a noun to limit or define, या तो उसे लिमिट में या उसे डिफाइन करने के लिए। It's uses in the context of the sentence and article impart effectiveness and accuracy to the noun. Article ना इफेक्टिवनेस दिलाते हैं और एक्यूरेसी दिलाने में नाउन में मदद करते हैं। Article can also also come in the category of determiner. Article भी किसकी पार्ट्स है? डिटरमाइनर के। आर्टिकल्स भी किसके पार्ट्स हैं? डिटरमाइनर के पार्ट हैं, याद रखेंगे, उसी की क्वांटिटी में आते हैं। दो तरह के आपके पास आर्टिकल्स होते हैं, इनडेफिनेट और डेफिनेट। इनडेफिनेट में ए और एन आते हैं और डेफिनेट में द आता है, याद रखें। चलिए कुछ रूल्स पढ़ते हैं इसके बारे में। तो पहला रूल, ठीक है, फर्स्ट रूल किसके लिए? इंडेफिनिट आर्टिकल ए और एन के लिए, ठीक है। तो बात करते हैं पहले रूल की, कह रहे the choice between indefinite article a and an is determined primarily by second, ठीक है। तो कह रहा है लाइफ में कभी भी आप पढ़ रहे हो ना आर्टिकल्स को, तो दो रूल लगेंगे वहां पर। क्या लगेंगे? ए का यूज करने के लिए दो रूल्स याद रखोगे, या तो वो वर्ड कॉन्सोनेंट से स्टार्ट होना चाहिए, या तो उसमें साउंड ऑफ कॉन्सोनेंट होनी चाहिए। या तो वो वर्ड कॉन्सोनेंट से स्टार्ट होना चाहिए, या तो फिर वो कॉन्सोनेंट की साउंड में, मतलब साउंड निकालने वाला होना चाहिए। टोटल वावल फाइव हैं, वो फाइव वावल को निकाल दोगे तो बाकी कितने बच जाएंगे? ट्वेंटी वन कॉन्सोनेंट पाए जाते हैं। और वो उन कॉन्सोनेंट की साउंड, किसी भी एक भी कॉन्सोनेंट की साउंड देने वाला हो या कॉन्सोनेंट लगा हो, तो उसके साथ में आप ए का इस्तेमाल किया जाएगा, ठीक है, याद रखना, ठीक है। चलो इसकी एग्जांपल देखते हैं। विद कॉन्सोनेंट से बॉय, ठीक है, तो बॉय के साथ क्या लगेगा? ए लगा। चाइल्ड में सी, सी कॉन्सोनेंट है तो ए लग गया। अब बात करते हैं साउंड ऑफ कॉन्सोनेंट में अ वन आइड, ठीक है, वन में देखा जाए तो ए ई आई ओ और यू में, ठीक है, जो ओ है वो वॉवल है, आप कहोगे वॉवल के साथ ए कैसे लग गया, ठीक है, बट जो यहाँ पे वर्ड है वो है वन आइड, ठीक है, तो वा की आवाज़ निकाल रहा है, ठीक है, तो उस हिसाब से देखा जाए तो वॉवल की साउंड नहीं है, वहाँ पे साउंड कॉन्सोनेंट की है, तो ए का इस्तेमाल किया। ऐसे ही यूनिवर्सिटी में जो कॉन्सोनेंट की साउंड निकलती है तो ए का इस्तेमाल करते हैं यूनिवर्सिटी के साथ भी, याद रखें। अगला है एन का यूज। एन का इस्तेमाल ना हम कहाँ करते हैं स्टूडेंट, हम यूज करते हैं word beginning with the vowel और वॉवल साउंड, ठीक है, वॉवल साउंड और म्यूट एच के साथ यूज करते हैं। याद रखना इसमें तीन साइन यूज करने, तीन रूल लगेंगे, इसके तीन रूल हैं। पहला रूल वॉवल हो, जैसे एन एलिफेंट एन एप्पल, दोनों वॉवल हैं, ए भी वॉवल है ई भी वॉवल है, तो हमने एन लगा लिया। उसके बाद जिनमें एच साइलेंट होगा, याद रखें ये इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए, ऐसे वर्ड जिनमें भी एच साइलेंट है, जैसे ऑनर, हॉर, ठीक है, और हो गया, आयर हो गया, तो इन वर्ड्स में ना एच साइलेंट है, इनमें एच साइलेंट होने की वजह से हम एन का इस्तेमाल हमेशा करते हैं, याद रखना। एग्जाम्पल दी है आपके सामने। फिर लास्ट में जो साउंड ऑफ वॉवल्स होती है उनके साथ भी किसका इस्तेमाल करते हो, साउंड्स ऑफ वॉवल के साथ में भी आप किसका इस्तेमाल करते हो, आप इस्तेमाल करते हो एन का, जैसे N L L B, N M P, आपके पास एग्जाम्पल आ गया, ठीक है। एब्रीवेशंस के साथ में भी इसी का इस्तेमाल किया जाता है स्टूडेंट।
ठीक है, I hope ये आपको क्लियर हो गया होगा। चलते हैं आगे। आगे कह रहा है स्टूडेंट कुछ और रूल्स हैं। Indefinite article a and an is used before a singular or countable noun. Singular noun हो या फिर काउंटेबल नाउन हो, उसके बिफोर में भी ए और एन का इस्तेमाल आप कर सकते हो, ठीक है, याद रखना, ठीक है। When it is mention for the first time, मतलब वो पहली बार मेंशन हुए होने चाहिए ऑन अ पर्टिकुलर पर्सन और अ थिंग। जो भी बात कर रहे हो, जिस पर्सन की या थिंग की बात कर रहे हो, वो पहली बार मेंशन हुआ होना चाहिए, एक ही बार, और फर्स्ट टाइम मेंशन होगा तो आप ए का इस्तेमाल करोगे, ठीक है, याद रखना। जैसे I need a book, एक ही बार यूज हुई है, स्पेसिफिक बुक है तो ए का इस्तेमाल करेंगे। फुट है तो ए का इस्तेमाल किया। Before a singular countable noun which is use to single out some person something as a representative of a class of things animal and person, तब भी हम ए का इस्तेमाल करते हैं। आगे एक और रूल है, to make a common noun of a proper noun, ठीक है। अगर आपने कॉमन नाउन, ठीक है, उसका प्रॉपर नाउन बना रहे हो, ठीक है, एक्सप्रेस कर रहे हो उसे, तो क्वालिटी को एक्सप्रेस करने के लिए हम वहाँ पर भी ए का इस्तेमाल करेंगे, याद रखेंगे आप, ठीक है। चलिए, सॉरी, ए का इस्तेमाल करना है यहाँ पर। चलिए, इन एक्सक्लेमेशन, जब भी आप कहीं पर भी एक्सक्लाइम यूज़ कर रहे हो, एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस का यूज़ कर रहे हो, जैसे what, how, before singular countable noun के साथ में, तब भी आप ए का इस्तेमाल करोगे, ठीक है। किसका इस्तेमाल करोगे? ए का इस्तेमाल करोगे। फिर उसके बाद before, before a certain phrases, कुछ फ्रेजेस ऐसे होते हैं जिनके पहले ए का इस्तेमाल होता है, जैसे इन अ हरी, ठीक है, टेक अ लिंक लाइकिंग, ठीक है, इस तरह के वर्ड्स में टेक ए, टेक ए लगेगा हमेशा, ठीक है, इन ए, ठीक है, याद रखना। उसके बाद before the word denoting number, वो वर्ड जो नंबर को डिनोट करते हैं, जैसे डजन तो अ डजन लगाएँगे, कभी भी एन डजन या द डजन नहीं लगेगा, ठीक है, याद रखें। हंड्रेड आ गया तो अ हंड्रेड यूज करेंगे, कभी भी एन या दा का इस्तेमाल नहीं होगा। अगर वो नंबर रिप्रेजेंट करते हैं, याद रखें नंबर रिप्रेजेंट करते हैं, तब भी ए का इस्तेमाल करोगे। कुछ फ्रेजेस के साथ ए का इस्तेमाल किया जाता है, ये भी रूल आ गया। And the last one rule of a and an वाले का वो क्या रहेगा, before the verb use as a noun. Verb जब नाउन की तरह यूज होता है, जब वर्ब नाउन की तरह यूज होगा तब भी उसके सामने पहले ए का इस्तेमाल करोगे। जैसे स्विम वर्ब है, नाउन की तरह यूज हो रहा है तो ए का इस्तेमाल करोगे। टॉक नाउन की तरह यूज हो रहा है तो ए का इस्तेमाल पहले कर लिया। अब बात करते हैं इन, uh, डेफिनेट आर्टिकल दा, उसके यूजेस का, ठीक है। तो चलिए आगे। तो स्टूडेंट हम बात करें अगर दा का यूज की, तो when we talked of a particular person और thing that has already been mention, जो पहले भी मेंशन हो चुका हो सेंटेंस में, नाउन हो या अंडर डिस्कशन हो, जिसकी बात पहले भी हो रही हो, उसके साथ दा का इस्तेमाल होता है। The book which you mention is not available in the market, let us study the lesson carefully, ठीक है। तो ये दोनों के साथ दा का इस्तेमाल हुआ, पर्टिकुलर पर्सन के साथ दा का इस्तेमाल होता है, थिंग्स के साथ, और वो चीज़ पहले भी मेंशन हुई है तो फिर भी दा का इस्तेमाल उसके साथ किया जाएगा, ठीक है, दा या दी का इस्तेमाल उसके साथ किया जाएगा।
उसके बाद स्टूडेंट अगला रूल क्या आता है कि before proper noun, proper noun से पहले, ठीक है, यूनिक ऑब्जेक्ट हो। प्रॉपर नाउन का मतलब क्या रहेगा, यूनिक ऑब्जेक्ट, अलग अलग ऑब्जेक्ट हो, यूनिक हो, ठीक है। अब यूनिक का मतलब क्या होगा यहाँ पर, जैसे कि कोई माउंटेन रेंजेस ना, माउंटेन के साथ नहीं लगा देना कभी भी, माउंटेन रेंजेस के साथ आप लगाओगे, किसका इस्तेमाल करोगे, दा का। प्लैनेट्स के नाम के साथ, रिवर, ओशन, गल्फ, ठीक है, गल्फ के नाम के साथ, किसी रिवर का नाम है, किसी ओशन का है, किसी गल्फ का है, group of island, the Andaman and Nicobar, ठीक है, द अंडमान, होली बुक है, the, the Ramayana, the Gita, ठीक है, उसके साथ, उसके साथ ऑर्डिनल नंबर के साथ, ठीक है, ऑर्डिनल हो गया रैंक, ठीक है, और डिस्क्रिप्टिव नेम्स के साथ, कंट्रीज के डिस्क्रिप्टिव नेम के साथ इस्तेमाल करोगे, डिस्क्रिप्टिव नेम कंट्री के, स्टेट्स के डिस्क्रिप्टिव नेम के साथ, newspaper, magazine, desert, superlative degree के साथ भी इस्तेमाल किया जाता है दा का। ये सारे रट लो, ये सारे आपके काम आने वाले हैं। ट्रेन, शॉप्स, होटल्स, ठीक है, होटल्स के साथ, ट्रेन के साथ, मैगजीन, ठीक है, train, desert, degree, superlative degree, इन सब के साथ हम दा का इस्तेमाल करते हैं। रट लो इनको। आगे चलते हैं इनके यूजेस पे। The gulf, ठीक है, the gulf, the Persian Gulf, तो दा लगाएँगे। The Indian ocean लगेगा, ना कि ए ना ए एन, ठीक है, याद रखेंगे। रिवर का नाम है तो दा लगाया। रेंज का नाम है, हिमालयन रेंज है, ना कि पीक है, तो दा का लगाया। माउंट एवरेस्ट के साथ दा नहीं लगाएँगे, the mount Everest, ठीक है, याद रखना, ठीक है। उसके बाद द वेदास, ठीक है, the earth, the sun, the Ramayana, holy book, ठीक है, याद रखना। अगर वो यूनिक है, जैसे सन यूनिक है तो उसके साथ आप लगा सकते हो दा, ठीक है। The is not used before Aravalli and Everest, just अभी मैंने कहा था, क्यों? Because they are not mountain ranges, they are mountain peaks, ठीक है, ये हिल है, ओल्ड फोल्ड माउंटेन्स है, ठीक है, और ये क्या है, एवरेस्ट क्या है, पीक है, तो इनके साथ दा का इस्तेमाल नहीं होगा। क्लियर? माउंटेन रेंजेस के साथ द सतपुरा रेंज, रेंज, ठीक है, the Vindhyas range. When a singular noun express a class of animal, जब ना एक सिंगुलर नाउन क्लास को एक्सप्रेस करता है एनिमल्स की या थिंग्स की, तब भी कह रहा but the is avoided with the plural form. Plural form में इस केस में भी आपने उसके साथ अवॉइड करना है दा को, ठीक है। And person to express the class, जो उस क्लास को एक्सप्रेस करता है पर्सन उसके साथ भी, ठीक है। तो स्टूडेंट आगे की अगर बात करें तो हमारे पास एग्जांपल से कुछ कि the dog is a faithful animal, यहाँ डॉग की क्लास को रिप्रेजेंट किया जा रहा है, इसका मतलब the dog, dog के साथ दा लगेगा और डॉग स्पेसिफिक थिंग यहाँ यूज़ की जा रही है। The rose is a sweet flower and the cow is economical useful, ठीक है। I hope ये चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी।
आगे रूल कह रहा है कि before an adjective when it represent a class of the person, जब कोई एडजेक्टिव रिप्रेजेंट करता है क्लास ऑफ पर्सन को तो तब भी हम उसके साथ दा का इस्तेमाल करते हैं और बिफोर एडजेक्टिव भी वही लगेगा। कह रहा है the, the rich should help the poor, the old are respected by the young. अगला, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट के साथ भी दा का इस्तेमाल किया जाएगा। He can play the flute, ठीक है, और she is fond of playing the harmonium, ठीक है। आगे as an adverb with the comparative sense, अब एडवर्ब कंपेरेटिव सेंस की तरह यूज होगा तब भी दा का इस्तेमाल करेंगे। The sooner the better, the higher you go the colder it is, ठीक है। इस तरह के सेंटेंसेस को याद रखें। डबल कंपैरिजन में कब, जब चीज़ों को डबल कंपैरिजन किया जाएगा तब भी दा का इस्तेमाल किया जाएगा। नेक्स्ट रूल है बिफोर कंपेरेटिव डिग्री। तो बिफोर अ कंपेरेटिव डिग्री की बात कर रहा था, इन केस ऑफ चॉइसेस वहाँ लग सकते हैं, जैसे कि she is weaker of the two sister, ठीक है, यहाँ पे कंपेयर कर रहा है तो कंपेयर में भी आप क्या लगाओगे, दा का इस्तेमाल करोगे। Which is the more beautiful of the two sister, ठीक है, दा लगा तो कंपैरिजन में हमेशा दा का यूज़ करेंगे। Before proper noun for the sake of comparison वहाँ पर भी यूज़ करेंगे। बिफोर प्रॉपर नाउन कंपैरिजन के तौर पे वहाँ पर भी दा का इस्तेमाल करेंगे, प्रॉपर नाउन में कंपैरिजन जब कर रहे होंगे। जैसे Surdas is the Milton of India, the का इस्तेमाल हुआ। Kalidas is the speaker of India, ठीक है, तो याद रखेंगे। And before sports cups and trophies, जब स्पोर्ट्स का नाम हो, कप का हो, ट्रॉफीज का हो, तब भी दा का इस्तेमाल। India won, India won the Singer cup, तो दा का इस्तेमाल हुआ। A number of team are taking part in the world cup, ठीक है, तो दा का इस्तेमाल हुआ। आगे चलते हैं, before physical position, physical position से पहले भी दा का इस्तेमाल किया जाता है। The top, the back, physical position बता रहा है। The cardinal point के पहले the sun rises, the Himalaya, the east, the north, ठीक है, देखो पोजीशन बता रहा है, यहाँ पर पॉइंट बता रहा है, तब भी दा का इस्तेमाल हुआ। यूनिट ऑफ मेजरमेंट हो, जैसे cloth is sold by the metre, the metre, the dozen बताया था, तो उनके साथ भी दा का इस्तेमाल करोगे। Before caste and communities, caste और कम्युनिटीज के पहले द राजपूत, द मराठास, उनके साथ भी दा का इस्तेमाल करोगे। And before the adjective same and whole and after the adjective all and both, the is used with plural noun. इन चीज़ों में हम दा का यूज करेंगे किसके साथ, प्लूरल नाउन के साथ। जैसे कि the is the same, sorry, this is the same book, ठीक है, that you gave me and the whole class was absent. अच्छा, आइडियोमेटिक फ्रेजेस हो, आइडियोमेटिक फ्रेजेस हो ना, उनमें भी इसका दा का इस्तेमाल करेंगे। The wrong, in the wrong, on the contrary, ये आइडियोमेटिक फ्रेजेस है, इनके साथ भी दा का इस्तेमाल किया जाता है। आगे before a common noun, common noun से पहले भी दा का इस्तेमाल किया जाता है to give it the force of a superlative. Common noun से पहले यूज करेंगे ताकि हम फोर्स दे पाए सुपरलेटिव डिग्री को, ठीक है। शी इज द वुमेन, ठीक है, वुमेन एक सुपरलेटिव डिग्री की तरह रिप्रेजेंट करने के लिए वुमेन को दा का इस्तेमाल किया गया, ठीक है। नेताजी वाज द लीडर, ठीक है, याद रखना। चलिए next, before a common noun to give it the sense, common noun से पहले ताकि हम उसे सेंस दे पाएँ एक एब्स्ट्रैक्ट नाउन की, तब भी यूज करेंगे, जैसे फीलिंग क्वालिटीज की, द जज, द जज इन हिम, the mother in हर, ठीक है, इस तरह की चीज़ों में हम दा का इस्तेमाल करते हैं। अगला रूल है बिफोर इन्वेंशन। अगर कुछ इन्वेंट किया, जैसे आपने टेलीफोन इन्वेंट किया है, telephone, the telephone, the wireless, ठीक है, इसके पहले भी before the name of profession used collectively, ठीक है, नेम ऑफ प्रोफेशन उससे पहले भी लगा सकते हो, the press, the bench. Before a noun qualified by adjective, उससे पहले the former president Abdul Kalam and the immortal Shakespeare. Before the case, before the case in opposition, ठीक है, अपोजिशन की केस में Netaji the hero of modern India ought to be remembered and who can underestimate mister Vajpayee the former prime minister, उसके साथ before the date the tenth of May, the tenth of May, date से पहले भी दा का इस्तेमाल करेंगे। And the fifth of September, before the organs of government, organs of government, the judiciary, no legislature, याद रखेंगे, ऑर्गन्स के साथ भी दा का इस्तेमाल किया जाता है। आगे before the parts of a body of a person in a place of possessive adjective, ठीक है, जैसे किसी जगह पे हिट किया है तो ही hit me on the back, position बता रहा है, प्लेस बता रहा है, ठीक है, तो वो वहाँ पे यूज करेगा द आर्म, ठीक है, याद रखना। Before the political parties, the BJP, the labour, labour party, the Congress, ठीक है, तो दा का यूज करेंगे। आर्म्ड फोर्सेस के साथ भी दा का यूज किया जाता है, the army, the police, the army, the police, याद रखना। आगे बिफोर द डायनेस्टीज, डायनेस्टी के नाम के साथ एम्पायर, वॉर्स, रिवोल्यूशनरी, ठीक है, सेंचुरीज के साथ the Gupta, the British empire, etcetera etcetera. अच्छा, last one, before language to signify nationality, before languages to signify nationality, languages के पहले नेशनलिटी को बताने के लिए, द चाइनीज किस जगह की लैंग्वेज है उसको बताने के लिए, द इंडियन प्राइम मिनिस्टर, ठीक है, तो इस तरह का द पार्लियामेंट, तो ये तो पता ही है आपको, ऑर्गन है उसका गवर्नमेंट का, तो उसके साथ दा तो लगेगा ही लगेगा। इस तरह से हम चीज़ों के साथ दा का इस्तेमाल करते हैं। या ये आर्टिकल्स थे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी कमेंट करें, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, ताकि मैं आपके लिए और ज़्यादा वीडियो लाऊं। तो नेक्स्ट वीडियो में आपके, मैं आपके लिए मैं ओमिशंस ऑफ आर्टिकल के ऊपर वीडियो बना के लाऊंगा और साथ में कुछ एमसीक्यूज रहेंगे। Thank you for watching this video.